Hello friends, welcome to Mission Kvs. और Mission Kvs में आपका स्वागत है। लास्ट वीडियो के बाद मैंने कहा था कि मैं Battle of Plassey पढ़ाऊंगा और उसके बाद बैटल ऑफ बक्सर पढ़ाऊंगा। तो Battle of Plassey को लेकर मैं एक ज़बरदस्त वीडियो लेकर आया हूँ एनिमेशन के साथ। हम लोग जीएस की सीरीज़ शुरू कर चुके हैं और अलॉन्ग विद इसके पैरेलल इंग्लिश की सीरीज़ इस चैनल पे चल रही है, बहुत बढ़िया, उसको आप रेगुलर ज़रूर फॉलो कीजिए। और अब क्योंकि Battle of Plassey बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है, Battle of Plassey को शुरू करेंगे विदाउट एनी टाइम वेस्टिंग। उससे पहले मैं एक चीज़ और बता दूं कि क्यों है इंपॉर्टेंस जीएस की आपके DSSSB एग्जाम में, क्योंकि इससे मार्क्स काफ़ी कट जाते हैं। जीएस के साथ साथ और भी सब्जेक्ट शुरू करेंगे, बट उसकी बात अभी नहीं करने वाला मैं। जीएस पे बहुत फोकस रहेगा, उसमें जनरल साइंस वगैरह सब पढ़ाएंगे, लेकिन हिस्ट्री का बहुत बड़ा रोल है आपकी जीएस में नंबर दिलाने में। तीनों हिस्ट्री के जो पीरियड है, एंशिएंट, मिडिवल और मॉडर्न, तीनों में से कहीं ना कहीं क्वेश्चन फंसते हैं, तो उसी को टारगेट करके ये सीरीज़ बनाई जा रही है फुल एनिमेशन के साथ। तो पूरी वीडियो देखिए, अपना सपोर्ट बनाइए, बाकी बातें बाद में। So battle of Plassey and Buxar, हम बेसिकली बात करने वाले हैं Battle of Plassey की, वो युद्ध जिससे 200 सालों तक नहीं हुआ ब्रिटिश राज का सूर्यास्त। बिल्कुल सही बात है, ब्रिटिश राज का तो सूर्यास्त था। एक कहावत थी ना, the sun never sets in British empire. भाई कभी ब्रिटिश एम्पायर में जो सूरज था वो ढलता नहीं था, ऐसी कहावत थी, ठीक है। वो तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में ऑलमोस्ट ढल चुका था, उसके ऊपर बाद में बात करेंगे। तो 200 सालों तक, मतलब लगभग 200 सालों तक इनका एम्पायर काफ़ी लंबा खिंचा। उसका रीज़न था सबसे बड़ा दो बैटल्स, एक तो तुम्हारी Battle of Plassey और एक तो तुम्हारा बैटल ऑफ बक्सर। दोनों बैटल बहुत बड़ा योगदान देती हैं ब्रिटिश राज को एक ट्रेडिंग कंपनी से एक पॉलिटिकल पावर बनने में इंडिया में। सो, आज हम Battle of Plassey पढ़ने वाले हैं। ये लोकेशन थी प्लासी की और ये थी बक्सर की। उस समय पूरा बंगाल था, रीज़न ये था, ये पूरा का पूरा बंगाल था, बिहार का पार्ट और वेस्ट बंगाल का पार्ट, उड़ीसा का पार्ट, बांग्लादेश, ठीक है। Battle of Plassey पे बेसिकली हम फोकस कर रहे हैं। तो main character in the battle of Plassey, battle of Plassey में मेन कैरेक्टर है, पहले उसको जान लो। एक तो नवाब सिराज उद दौला, फिर रॉबर्ट क्लाइव। क्लाइव मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, क्लाइव क्लेवर बिल्कुल कतई डिप्लोमेट पर्सन। फिर उसके बाद मीर जाफर, कतई धोखेबाज पर्सन, ठीक है। तो ये तीन लोग हैं Battle of Plassey में। एक दुर्लभ भी था, ठीक है, उसकी बात मैंने इसमें नहीं की है। तो ये तीन मेन कैरेक्टर हैं, इन्हीं के ऊपर Battle of Plassey घूमती है, तो उसको समझेंगे अच्छे तरीके से। थोड़ा सा बैकग्राउंड जान लेते हैं before we get into the battle of Plassey. हमें थोड़ा सा बैकग्राउंड पता होना चाहिए कि भैया Battle of Plassey की नौबत आई कैसे, अंग्रेज़ों की इतनी हिम्मत कैसे हो गई कि वो भारत में एक ट्रेडिंग कंपनी के रूप में आए, जो बिल्कुल शुरुआत में तो भीख मांग रहे थे कि भैया हमें ट्रेड की परमिशन दे दो, परमिशन दे दो ट्रेड की, और एकदम से वो यहाँ के राजा बन बैठे। तो इसके इसके पीछे कुछ ना कुछ कहानी रही होगी, तो बैकग्राउंड जानना बहुत ज़रूरी है। तो फोर्थ मुगल एम्पायर जो था, जो राजा था, चौथा मुगल राजा था जहांगीर, जहांगीर के दरबार में सर विलियम हॉकिंस आए थे पहली बार।
अंग्रेज़ों की तरफ से शिप भर के ट्रेड करने की परमिशन लेने के लिए सर विलियम हॉकिंस आए थे। क्योंकि देखो एक तरीके से सबकी नज़र भारत पर थी, भारत का प्रभुत्व इतना ज़्यादा था, बहुत सारी चीज़ें थी भारत में, तो ट्रेड के परमिशन लेने के लिए आया था बंदा। जहांगीर के कोर्ट में रुका भी था, लेकिन जहांगीर के कोर्ट में ये बंदा सर विलियम हॉकिंस आया था, रुका भी, और इसने बोला कि भाई परमिशन दे दो, we need permission is required for trading, हमें परमिशन चाहिए ट्रेड करने की और हमें किसी भी हालत में ट्रेड करने की परमिशन दे दो। हालांकि ये काफ़ी लंबे समय तक, मतलब तीन चार साल पाँच साल रहा था इसके जहांगीर के एम्पायर में, पर इसको जहांगीर ने फिर भी परमिशन नहीं दी कि भैया मैं नहीं दे रहा तुझे परमिशन व्यापार करने की, जहाँ से आया वहीं भाग जा। लेकिन फिर ईस्ट इंडिया कंपनी को परमिशन मिली कैसे, उसके पीछे कौन था, इसका क्रेडिट जाता है सर थॉमस रो को। थॉमस रो ये बंदा था, डिप्लोमेट कहते हैं इसे, बहुत ही डिप्लोमेट पर्सन था। जहांगीर के कोर्ट में आया और कोर्ट में बाकायदा आके छः फरवरी छः फरवरी सोलह सौ तेरह में शाही फरमान जारी किया जहांगीर ने, और ईस्ट इंडिया कंपनी को, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में ट्रेडिंग की परमिशन मिल गई। तो ब्रिटिश इंडिया कंपनी को परमिशन दिलाने का काम इस बंदे ने किया है 1613 में। कहीं कहीं डेट 1615 दे रखी है, कहीं कहीं 18, लेकिन एक्चुअल डेट जो है सूरत में ट्रेडिंग परमिशन की वो 6 फरवरी 1613 ही है, ये याद रखेंगे। जहांगीर के टाइम पे परमिशन मिली थी, ठीक है। और by 1647 East India company ने तेईस, लगभग 23 के आसपास कंपनी फैक्ट्री खोल डाली अपनी। तो बड़ी तेज़ी से काम करते थे लोग, इनमें यही खासियत थी, ये इनको ससुरों को परमिशन मिले कुछ हो जल्दी जल्दी काम करो, बड़े चालाक और बड़े पैसों के भूखे, ठीक है। इसके बाद मुगल हुए कमज़ोर और बंगाल में नवाबों ने पैर जमाए। अब भाई प्लासी का युद्ध तो नवाब और ये अंग्रेज़ों के बीच में, ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में होता, तो एकदम से मुगल को कैसे ये तुम्हारे नवाबों ने रिप्लेस कर दिया, इसके पीछे की भी कुछ कहानी होनी चाहिए। तो लास्ट पावरफुल मुगल एम्पायर जो था औरंगजेब, हम सब जानते हैं इसको, उल्टी गंगा बहाई थी इसने। लेकिन ये लास्ट पावरफुल जो एक था राजा था किसका, मुगल एम्पायर का। इसके बाद सारे औने पौने आए थे। एक जो आया था नाइन्थ प्लेस पर मुगल राजा, उसने सारी खिचड़ी पकाई, उसने सारा काम खराब किया। खैर जो लास्ट मुगल एम्पायर था उसने, औरंगजेब ने क्या किया, मुर्शिद कुली खान को दीवान बना दिया बंगाल का सत्रह सौ ईस्वी में, बी सी ई में, ठीक है। तो दीवान की दीवान बनाया बंगाल का। अभी यहाँ पे किसी भी तरह के नवाब का जिक्र नहीं है, मुगल एम्पायर अभी भी मजबूत है। लेकिन मुगल एम्पायर कमज़ोर हो गया था इन भाई साहब के जाने से। ये जब मरे, इनके जाने से मुगल एम्पायर बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गया और नवाबों ने अपने पैर पसारने शुरू कर दिए बंगाल में।
अब शाही फरमान बाय मैं डायरेक्ट नाइन्थ मुगल पे इसलिए आ रहा हूँ क्योंकि ये सारी चीज़ें ना कनेक्ट कर रहा हूँ मैं Battle of Plassey के रीज़न से। इन सभी से रीज़न बनेंगे और सबसे बड़ा रीज़न तो इस भाई साहब जो फारूक शियार था, फारूक शियार ने 1717 में, ये नाइन्थ मुगल एम्पायर एम्पायर था, 1717 में इसने एक शाही फरमान जारी कर दिया फारूक शियार ने। ये शाही फरमान बड़ा बेकार शाही फरमान था जिससे सीधा सीधा फ़ायदा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को हो गया। ठीक है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को कस्टम ड्यूटी फ्री, मतलब कोई सीमा शुल्क वगैरह नहीं है, उसके बिना कोई टैक्स वैक्स मत दो, खूब व्यापार करो, कस्टम ड्यूटी फ्री कर दी बिल्कुल इनकी। और इसके साथ साथ मुर्शिद कुली खान को पहला नवाब का बंगाल बना दिया। अब नवाब में बंगाल, नवाब को बंगाल में बिठाने का काम किसने किया? फारूक शियार ने। और साथ ही साथ ईस्ट इंडिया कंपनी को कस्टम ड्यूटी से मुक्त व्यापार करने की अनुमति भी दे दी। किसने? नाइन्थ मुगल एम्पायर या नाइन्थ मुगल किंग फारूक शियार ने। कब? 1717 में। फारूक शियार की मौत और बंगाल पर नवाबों का दबदबा। अब भाई फारूक शियार जैसे ही मरा, फिर अब नवाबों के मुंह से एक ही डायलॉग निकला, अब हम वो नवाब नहीं है जो लिबिर लिबिर करते थे, अब हमें चाहिए फुल इज्जत, हमें राजपाट सब चाहिए। अब मुगलों का शासन धीरे धीरे इन्होंने सुपड़ा साफ करना शुरू कर दिया। पहले जो नवाब थे मुर्शिद कुली खान ने अपने दामाद को नवाब बना दिया, बोला भैया दामाद साहब जी सूजा उद दिन मोहम्मद खान जो था उसको नवाब बना दिया कि भाई तू बन जा नवाब अपनी जगह, नया नवाब बंगाल का इसे बनाया। अब इसने इस, इसका, इसको सक्सीड किया इसके सरफराज खान, इसने न, ये नया नवाब बन गया इसकी जगह। मैं टाइमलाइन बता रहा हूँ सबकी कैसे कैसे नवाब बने। अब सरफराज खान जो था ना, इसको मार दिया किसी ने, उसका नाम था अली वर्दी खान। अली वर्दी खान जो डिप्टी सूबेदार था ऑफ बिहार, जिस जो किसका खास था, सूजाउद्दीन मोहम्मद खान का खास था। उसने क्या किया, सरफराज खान को मार डाला और सरफराज खान को मार के उसको सक्सीड करते हुए खुद नवाब बन के बैठ गया। और इसके बाद बंगाल का आखिरी स्वतंत्र नवाब जो बना वो इसी का ग्रैंडसन बना, कौन? सिराजुद्दौला, 1756 में। तो ये थी नवाबों की कहानी, कुल स्वतंत्र नवाबों की कहानी। इसके बाद ब्रिटिश राज ने अपने हिसाब से नवाब बिठाए, अपनी अपनी मर्जी से घुमा फिरा के अपनी कठपुतली पपेट्स बिठाए। तो आखिरी जो स्वतंत्र नवाब था वो सिराजुद्दौला था 1756 तक। ठीक है, यहाँ तक I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब जब सिराजुद्दौला गद्दी में बैठा ना, तो इसको यार कंपनी बहुत खटक रही थी शुरुआत से, और खटके क्यों ना, कंपनी अपनी हदें पार करती जा रही थी। सिराजुद्दौला ने ईस्ट इंडिया कंपनी का विरोध करना चालू कर दिया। उसके दो कारण थे। एक रीजन तो था फोर्ट विलियम का फोर्टिफिकेशन, <clears throat> किलेबंदी करना चालू कर दिया अंग्रेजों ने। बोला भाई हम तो किलेबंदी कर रहे हैं इसकी। अंग्रेजों ने कुछ रीज़न गिना दी सिराजुद्दौला को कि भाई नवाब साहब इसकी किलेबंदी के मैं कुछ रीज़न दे रहा हूँ। एक रीज़न ये है कि भाई हमारी जो अपोनेंट कंपनीज हैं जैसे फ्रेंच और ये सब जितनी भी हैं, ये हम पे हमला कर सकती हैं, तो हम फोर्टिफिकेशन करके अपनी कंपनीज को सेव करने के लिए फोर्ट बना रहे हैं। दूसरा, मराठास कभी कभी हम पे हमला कर सकते हैं, तो इस चक्कर में मराठास के थोड़े बहुत हमले होते रहते हैं, तो इसके लिए हम ये फोर्टिफिकेशन कर रहे हैं।
तो सिराजुद्दौला इस चीज़ पर नहीं माना, उनको ये बहाने लग रहे थे। इसके अलावा एक रीज़न और था, कंपनी द्वारा बिना टैक्स दिए फ्री में व्यापार करना। भाई एक तरफ तो कंपनी जो वो फारूक शियार ने वो स्कीम निकाली थी ना कि भैया सिर्फ कमा के जाओ देकर मत जाओ, उसके चलते इन्होंने खूब लूटना शुरू किया, खूब कमाना शुरू किया, क्योंकि कोई कस्टम ड्यूटी कोई टैक्स लगता नहीं था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में। तो इन दोनों रीज़न की वजह से सिराजुद्दौला कह रहा था भैया ये सब नहीं चलेगा, ई ना चलबे, बिल्कुल नहीं चलेगा ये सब, ये मैं चलने नहीं दूंगा, ये बंद करो भैया, सिस्टम पानी सब खत्म करो। अब वो मुगल वुगल गए, अब हम नवाब हैं, हम यहाँ के राजा हैं, हमसे मानो सारी बातें, ठीक है। अब इसके बाद अटैक ऑन फोर्ट विलियम। अब वो सिराजुद्दौला ने बोला भाई कि भाई कंपनी तुम चुपचाप टैक्स देना शुरू करो ना नवाबों को, बंगाल को कुछ तो आए, सारा तुम भर के ले जाओगे, कुछ बंगाल को दो जिससे बंगाल का भी खर्चा चले, हमारा भी खर्चा चले। फ्रेंच ईस्ट इंडियन कंपनी को भी बुलाया और ब्रिटिश ईस्ट इंडियन कंपनी को बुलाया, भाई पैसा तो लगेगा। फ्रेंच ईस्ट इंडियन कंपनी ने बोला ठीक है हम दे देंगे tax. British East Indian company ने कहा कि भैया मैं तो नहीं दे रहा टैक्स, से नो, मैं नहीं दे रहा। क्यों तू फारूक शियार की जो शाही फरमान है वो कैसे ठुकरा सकते हो तुम? फारूक शियार ने शाही फरमान दिया था कि भैया कोई टैक्स नहीं देगा, कस्टम ड्यूटी नहीं लगेगी। तो सिराजुद्दौला को आई खुंदक। सिराजुद्दौला ने बोला चलो अटैक, सीधा फोर्ट विलियम पे कूद पड़ा, कह रहा तुम करो फोर्टिफिकेशन, मैं करवा रहा हूँ। सीधा फोर्टिफिकेशन जो हो रहा था उसको तबाह करने की कोशिश करी और फोर्ट विलियम में घुस गया। अब इसी में एक ब्लैक होल इंसिडेंस हो जाता है, बड़ा फेमस इंसिडेंस है। इसमें क्या होता है कि फोर्ट विलियम में सब भाग जाते हैं अंग्रेज, लेकिन 146 को कैद कर लेते हैं वहाँ पे तहखाने में कहीं पे। अब 146 को कैद कर लेते हैं, लेकिन बचते उसमें से 23 ही हैं। बाकी को, बाकी के लोगों का क्या हुआ, दम घुट के मर गए बेचारे, औरतें भी थी, कुछ बच्चे भी थे, मर गए, निपट गए उसमें ही। अब इसके बाद जो बचे कुछ अंग्रेज़ थे वो भागकर अब यहाँ पे रॉबर्ट क्लाइव की एंट्री करवाते हैं। रॉबर्ट क्लाइव उस समय मद्रास में थे। अब उनसे बोलते हैं कि भैया हमारी मदद कर दो यार, ये तो नवाब तो बिल्कुल मारे पड़ा है, बिल्कुल अच्छे तरीके से कुछ करो। तो रॉबर्ट क्लाइव ने बोला आ रहा है भाई, 3000 की आर्मी लेके आ रहा हूँ। आर्मी लेके आया 3000 की, बोला 3000 की आर्मी लेके बोला चलो चलते हैं। और भिड़ गया जाके किससे, नवाब सिराजुद्दौला से। बोला ला भैया जा तू, तेरे को कटार पे धरूँ। और इसको नवाब जो था वो नहीं टिक पाया इसके सामने। क्लाइव चतुर था, चालाक था, सेना के थ्रू शक्तिशाली भी था, तो इसने इसको हरा दिया। अब हराया तो बोला भाई आजा अलीनगर की ट्रीटी करने। कुछ लोग इसको अलीपुर की ट्रीटी भी कहते हैं, अलीनगर अलीपुर। ये तब था जब फोर्ट विलियम पर कब्जा कर लिया था नवाब ने, तो नवाब ने इसका नाम अलीनगर से बदल कर, वो कलकत्ता से बदलकर अलीनगर या अलीपुर कर दिया था। तो यहाँ पे एक ट्रीटी हुई फरवरी 9 को 1757 में। उस ट्रीटी के थ्रू फोर्ट विलियम कंपनी को वापस मिल गया, फोर्टिफिकेशन का काम चालू हुआ और नो टैक्स ऑन ट्रेडिंग जारी रहा। भाई उसने कह दिया रॉबर्ट क्लाइव ने कि हम टैक्स वगैरह नहीं देंगे, जो संधि चली आ रही है फारूक शाह वाली वो कंटिन्यू रहेगी, tax wax no tax no tax. और फोर्ट विलियम वापस मिला कंपनी को, उन्होंने बोला हम फोर्टिफिकेशन करेंगे अपनी रक्षा के लिए। अब नवाब कुछ नहीं कर पाए, लेकिन नवाब को चुल थी, बोला यार मैं इनको छोड़ूंगा तो नहीं।
अब इसके बाद क्लाइव ने कूटनीति अपनाई, क्योंकि सी से क्लाइव, सी से क्लेवर, कूटनीति अपनाई। क्लाइव ने कहा नवाब बनेगा, किससे कहा? मीर जाफर से। मीर जाफर ने बोला हाँ आप दो ना, आप दो, बिल्कुल मौका दो, मौका दो, आप दो, मैं बनूंगा, मैं बनूंगा, मैं धोखा करने को रेडी हूँ। कमांडेंट, कमांडर इन चीफ था किसका? नवाब का, लेकिन धोखा किससे कर रहा है? नवाब से। क्यों? क्लाइव ने बोला भाई ये नवाब बनेगा, इसने बोला हाँ भाई दो दो दो, मौका दो, मौका दो, मैं बनूंगा तुरंत। सिराजुद्दौला ने इस तरफ सोचा कि यार एक कोशिश और बनती है, इनको निपटाऊं यार, बहुत मेरा मन कर रहा है इनको निपटाने का। अब इसने प्लान बनाया भाई, अब ये था भागीरथी नदी के किनारे प्लासी, यहीं पे बोला आओ यहीं भिड़ेंगे अब। अब जब यहाँ भिड़ंत हुई तो सिराजुद्दौला की बड़ी किस्मत ख़राब थी, क्योंकि जब लड़ाई हुई रॉबर्ट क्लाइव से और उसकी सेना से, तो सिराजुद जो नवाब था, अंतिम स्वतंत्र नवाब, वो मारा गया। अब नवाब मारा गया भाई, बंगाल का नवाब मारा गया, मतलब शक्ति किसके हाथ में? सीधे सीधे ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में। ये प्लासी का युद्ध चल रहा है। अब ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में जब शक्ति आ गई तो भाई जाहिर सी बात है ये ट्रेडिंग पावर के मुंह में खून लग गया कि यार अब तो यहाँ पे सत्ता जमाएंगे, एक कोना अपना बनाएंगे, ठीक है। अब उन्होंने क्या किया, बैटल का परिणाम देख लो थोड़ा। अब बैटल का परिणाम क्या हुआ, मीर जाफिर जो था वो भाई कट, कठपुतली बना दिया बिल्कुल। अब कोई स्वतंत्र नवाब नहीं, अब सीधे पप्पू नवाब सारे कि भाई बोल वो रहे हैं, शब्द हमारे हैं, बिठाऊंगा मैं, काम मेरा। मीर जाफिर ने, मीर जाफिर को सत्ता का लालच, मीर जाफिर को लगा ये सुनहरी मुंगेरी लाल के हसीन सपने हैं, पूरे हो जाएंगे, नहीं हुए। क्लाइव ने खूब इसको अपनी कूटनीति में दबा के रखा, अपना खूब काम निकलवाया। इसके साथ साथ trading company to political power, अब जो ट्रेडिंग कंपनी थी ईस्ट इंडिया कंपनी, वो बदल गई पॉलिटिकल पावर में, कहाँ पे? इंडिया में। अब पैर जमाना शुरू कर दिया। Battle of Plassey के बाद ब्रिटिश इंपीरियलिज्म की शुरुआत हो जाती है। बहुत सारे हिस्टोरियंस कहते हैं कि विस्तारवाद की शुरुआत हो गई, यहीं से चालू हो गया था। फिर बैटल ऑफ बक्सर के बाद तो मैंने बताया था लास्ट वीडियो में कि ताबूत में आखिरी कील का काम था और 200 सालों तक ब्रिटिश राज का सूर्य कभी अस्त नहीं हुआ, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Battle of Plassey के पूरे बैकग्राउंड, इंट्रोडक्शन, क्यों हुआ, कौन मरा, कैसे मरा और उसका परिणाम तक मैंने बता दिया। इससे बाहर Battle of Plassey में कुछ भी नहीं आने वाला। ये हर एग्जाम को टारगेट कर चुका है एकदम से, DSSSB भी, अदर एग्जाम भी। और अब ज़्यादा टाइम लिए बिना नेक्स्ट वीडियो जो आएगी वो बैटल ऑफ बक्सर आएगी और फिर धीरे धीरे हम चीज़ों को एक्सपेंड करेंगे। और फिर जो एक और वीडियो आने वाली है वो है अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन जो प्रीवियस, प्रीवियस ईयर के एग्जाम में आया उसके थ्रू मैं बनाऊंगा। तो सारी चीज़ें टाइम टू टाइम है, अब चीज़ें पैरेलल चल रही हैं, तो आपका सपोर्ट चाहिए बहुत अच्छा वाला। पहले वाला जो था कंटेंट के अंदर जाइए, देखिए, उसको अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। और हाँ, अगर कंटेंट में कहीं भी कोई मिस्टेक नज़र आती है तो मैं उसके लिए अपोलोजाइज़ करता हूँ और उसको सुधार दूंगा। और ज़रूर कमेंट में ये चीज़ बता दीजिए कि सर ये चीज़ गलत हो गई है, मैं तुरंत पिन करके ठीक कर दूंगा, ठीक है। और इसी के साथ बने रहिए Mission Kvs के साथ। चलिए बाय।